वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने मेरा इससे पहले दो सौ उनतालीस पंचायत सचिव की पोस्टों वाला वीडियो नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उसे इस वीडियो के बाद ज़रूर देख लेना। हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। तो जैसा कि आपको पता है कि Himachal Pradesh में दो सौ उनतालीस पद पंचायत सचिव के भरे जा रहे हैं, पंचायत सेक्रेटरी के। तो जो इसके लिए नोटिफिकेशन जारी होनी थी वो अठारह तारीख को होनी थी, और जो ये नोटिफिकेशन जारी होनी थी एचपीयू की वेबसाइट पे होनी थी, जो कि इन्होंने जारी कर दी है। तो इन्होंने वेबसाइट पे अपनी नोटिफिकेशन तो जारी कर दी है दो सौ उनतालीस पोस्टों के लिए। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसमें इसके लिए आपको क्या क्वालिफ़िकेशन चाहिए और क्या सिलेबस रहेगा और कितनी एज रहेगी और सैलरी के बारे में भी सारा, सारा कुछ बताऊंगा कि कितनी रेगुलर होने पे रहेगी और जो कॉन्ट्रैक्चुअल कॉन्ट्रैक्ट पे रहेंगे उस, उस तब आपकी सैलरी कितनी रहेगी। तो सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इन्होंने जो यहाँ पे अपना ये नोटिफिकेशन जारी किया है, इसमें जो पीडीएफ है वो इतनी साफ़ तो नहीं है लेकिन समझ आ रही है, तो आप वॉइस पे ज़्यादा फो, फोकस करना मेरी। तो मैं आपको जो चीज़ें मेन है मैं आपको बता देता हूँ पहले। तो जो दो सौ उनतालीस पोस्टों के लिए इन्होंने आप अप्लाई कर सकते हो कल से। तो इन्होंने जो ऑनलाइन पोर्टल है वो खोल दिया होगा। तो मैं आपको बताऊं कि जो इन इन जो सबसे पहले मैं बात करूँ वो सैलरी के बारे में बात करता हूँ। तो इसमें जो सैलरी रहेगी आपकी रेगुलर होने पे वो रहेगी पाँच हज़ार नौ सौ दस से लेके बीस हज़ार दो सौ प्लस उन्नीस सौ ग्रेड पे। और जब तक ये तीन साल के लिए आप कॉन्ट्रैक्ट पे रखे जाओगे तो तब आपकी सैलरी होगी पाँच हज़ार नौ सौ दस प्लस उन्नीस सौ ग्रेड पे, मतलब सेवन अठहत्तर सौ दस रुपये पर मंथ। ठीक है, तो ये फॉलो वही क्राइटेरिया करते हैं जो कि HPSSC के द्वारा जो पोस्टें भरी जाती हैं सेम उसी के लिए। तो दूसरा मैं आपको बताऊं कि एज क्राइटेरिया क्या है। तो जो एज है वो अठारह से पैंतालीस है, ये भी सेम है जैसे HPSSC मांगता है। अब उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं क्वालिफ़िकेशन के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा क्वेरीज में था कि क्वालिफ़िकेशन क्या रहेगी। तो जो क्वालिफ़िकेशन रहेगी वो इस बार चेंज हो गया कि इस बार इन्होंने ग्रेजुएशन कर दिया, बैचलर डिग्रीज। तो इन्होंने लिखा है कि बैचलर डिग्री और its equivalent from any recognised institute approved by HP government, HP government university board, या कि जो अप्रूव होनी चाहिए, मान्यता प्राप्त होनी चाहिए, और आपको टाइपिंग टाइपिंग आती होनी चाहिए। इसमें टाइपिंग टाइपिंग स्पीड भी इस बार मांग लिया, जिस जो कि हिंदी में है तीस वर्ड पर मिनट और इंग्लिश में है पच्चीस वर्ड।
नहीं सॉरी, हिंदी में है पच्चीस वर्ड पर मिनट और इंग्लिश में है तीस वर्ड पर मिनट, ठीक है। सेम उसी तरह है जिस तरह हमीरपुर बोर्ड की टाइपिंग होती है। तो आपको ये तीन चीज़ें पता लगी, सैलरी, एज और क्वालिफिकेशन। और क्वालिफिकेशन मैं आपको बता दूं कि अगर आपने बीए की है, बीएससी की है, बीकॉम की है, बीटेक की है, तो आप ग्रेजुएशन में ही आते हो, तो बैचलर डिग्री इन्होंने मांगी है। और इन्होंने एक क्वालिफिकेशन और दिया कि अगर आप एमबीए किया है आपने रूरल डेवलपमेंट में Hpu university से कैंडिडेट, तो ये इनके और इन ये भी अप्लाई कर सकते हैं। और तीस वर्ड पर मिनट इनकी इंग्लिश में स्पीड होनी चाहिए और पच्चीस वर्ड पर मिनट इनकी हिंदी में स्पीड होनी चाहिए। तो आपको एक चीज़ में करनी है, ऐसा नहीं है कि अगर हिंदी में है तो आपको इंग्लिश में भी करनी है, नहीं, अगर आप हिंदी में चाहते हो तो हिंदी में कर सकते हो, इंग्लिश में चाहते हो तो इंग्लिश में कर सकते हो। तो नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ जो सबसे मेन बात है कि सिलेबस क्या रहेगा। और सिलेबस बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो ये एग्ज़ाम है वो Hpu university करवाएगी, तो वहीं पे इन्होंने अपनी नोटिफिकेशन भी अपलोड किया। बाकी ये प्रोसेस तो है कि जब आप की ज्वाइनिंग हो जाएगी उसके बाद का प्रोसेस है कि अपॉइंटमेंट कैसे होगी, तो ये सब इसी के बारे में है। तो चलो बात करते हैं सिलेबस के बारे में। तो जो सिलेबस रहेगा वो आपके सामने है कि इसमें जो रहेगा इंग्लिश का, तो इंग्लिश का जो इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आएंगे वो आएंगे बीस, ठीक है। इंग्लिश के बीस क्वेश्चन आएंगे जो कि प्लस टू लेवल का रहेगा। और उसके बाद हिंदी के भी बीस क्वेश्चन आएंगे और हर हर क्वेश्चन एक नंबर का होगा और टेंथ लेवल का होगा, ये हिंदी होगी। और जो मैथमेटिक्स होगा वो भी टेंथ लेवल का होगा। और उसके बाद है जो जनरल नॉलेज, जो जनरल नॉलेज है वो पाँच नंबर ज़्यादा है, मतलब पच्चीस नंबर की है और पच्चीस इसमें क्वेश्चन होंगे। तो इसमें जो इन्होंने कुछ जनरल नॉलेज में बोला कि इसमें इंक्लूड एच पी जी के भी आएगी और कि एवरीडे साइंस के क्वेश्चन भी आएंगे, सोशल साइंस के भी आएंगे, करंट अफेयर के भी आएंगे, नेशनल इसमें एच पी के करंट अफेयर नहीं आएंगे, मतलब पच्चीस नंबर है जैसे कि जनरल नॉलेज आती है वही आएगी मिक्स होके। और उसके बाद जो लास्ट क्राइटेरिया, अगर आपकी रिटन टेस्ट आपको क्वालिफाई हो जाता है तो उसके बाद आपका स्किल टेस्ट जो कि कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट है, आपको बताया मैंने कि इंग्लिश में तीस वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड होनी चाहिए और हिंदी में होनी चाहिए पच्चीस वर्ड पर मिनट। दोनों में से आपको एक, दोनों में से आप एक में कर सकते हो। तो बाकी अब मैं आपको बताता हूँ कि पोस्टें तो आपको पता है कि टू थर्टी नाइन है टोटल आपके सामने है, लेकिन किस डिस्ट्रिक्ट में कितनी है वो भी मैं आपको बता दूँ। तो टू थर्टी नाइन तो टोटल पोस्टें हैं। और उसके बाद जो डिस्ट्रिक्ट वाइज पोस्टें देख लेते हैं, बिलासपुर में है नौ, चंबा में दो जो कि चंबा में काफ़ी कम है, और उसके बाद हमीरपुर में अठारह और सबसे ज़्यादा है कांगड़ा में, और उसके बाद कांगड़ा के बाद है सबसे ज़्यादा मंडी में, और उसके बाद है फिर शिमला में। तो शिमला, कांगड़ा और मंडी में पचास पचास पोस्टें हैं और सिरमौर में बाईस पोस्टें हैं, सोलन में उन्नीस है और ऊना में दो है। तो ऊना, लाहौल स्पीति और चंबा में दो दो पोस्ट हैं और किन्नौर में एक पोस्ट है। इसके अलावा बाकी जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं उन सब में पोस्टें ठीक है। तो इसकी तैयारी आप शुरू कर दो, क्योंकि फॉर्म तो भरे जा रहे हैं, एग्ज़ाम पता नहीं कब हो जाता है। तो बाकी मैं आपको थोड़ा कैटेगरी वाइज भी पोस्टें बता देता हूँ कि कितनी पोस्टें हैं कितनी नहीं। तो जैसे आप देख ही सकते हो कि कैटेगरी वाइज है, जैसे अनुसूचित बिलासपुर में अनुसूचित जाति की दो पोस्टें हैं। और उसके बाद इन्होंने एमबीए ग्रामीण विकास के लिए अलग से दे रखी है जो क्वालिफिकेशन के हिसाब से, इसमें इन्होंने जीरो जीरो पोस्टें हैं। बाकी काफ़ी जगह है, एक जगह इन्होंने पोस्टें रखी हैं, मैंने क्वालिफिकेशन में बताया था। चलो छोड़ो आप उसे। तो आपके सामने ही आप शेड्यूल चेक कर सकते हो। इस नोटिफिकेशन का जो मैं पीडीएफ है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, अब आप वहाँ से अच्छे से पढ़ लेना खुद, अगर मेरा बताया हुआ समझ नहीं आ रहा है तो। तो बाकी जैसे सिरमौर में है, सिरमौर में अनुसूचित जाति की मतलब एससी की जो पोस्ट है वो एक है, और अनुसूचित जाति भूतपूर्व सैनिक तो ये दो है, और ईडब्ल्यूएस की भी दो है, और ओबीसी की जो एक पोस्ट है, और ओबीसी बीपीएल की भी एक पोस्ट है। तो टोटल बाईस पोस्टें हैं सिरमौर में, और उसके अलावा सोलन में भी आप देख सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि दो सौ उनतालीस पोस्टें हैं, काफ़ी ज़्यादा सही पोस्टें हैं। और आपको पता है कि इसका जो सिलेबस रहेगा वो पटवारी वाला ही रहेगा, सिर्फ तीन सेक्शन में ही पाँच पाँच मार्क्स कम किए हैं। तो बाकी अगर कोई आपको इस बारे में कुछ भी चीज़ पूछनी हो कि फॉर्म फिल करने के बारे में जैसा भी हो, आप मेरे को कमेंट कर सकते हो, ठीक है। और इस पीडीएफ का जो मैं लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो आप वहाँ से चेक कर लेना अच्छे से। बाकी मैं आपको इसमें सैलरी भी बता चुका हूँ, एज भी बता चुका हूँ, और कि क्या सिलेबस है और क्वालिफिकेशन और किस डिस्ट्रिक्ट में कितनी पोस्ट है। तो I hope कि आपकी जो सभी क्वेरीज है वो क्लियर हो चुकी होगी। बाकी अब अगर आपको फॉर्म फिल करने के बारे में किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट में कर सकते हो, मैं आपको उसका सोल्यूशन ज़रूर बताऊंगा कुछ ना कुछ।